हेलो दोस्तों लाप्टोप मास्टर में आपका स्वागाता है मैं आपका दोस्त निशान आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो एक नए लाप्टाप के साथ आज हम लेके आए हैं HP EM0026AU जी हाँ 14 इंचिस के अंदर लाप्टाप लाँच किया है HP ने राइजन 5 7000 सिरीज और 8GB RAM 512GB SSD के साथ आज हम इस लाप्टाप को अनवाक्स करेंगे और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बता दूँ ये लाप्टाप हमें मिला है HP से और जिस डीलर के त्रू मिला है वो दिल मारा Laptop Master Channel subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर कर लिजीगा, bell icon जरूर प्रहस कर दीजीगा जिससे आगे आने वाली नहीं वीडियो के नहीं नहीं लाप्टाप की वीडियो आपको मिलती रहे, तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं करते हैं Laptop को Unbox, तो दोस्तों Laptop हमने Unbox कर है जैसे कि हैं लाप्टॉप में बिलता है पावर एडेप्टर है 65 वाट का पावर एडेप्टर है राउंड पिन के साथ पावर कोड मैनुवल और यह है हमारा लाप्टॉप इसको देखते हैं आज 14 इंचिस का लाप्टॉप है 14S सीरीज के अंदर लाइट वेट काफी है बहुत लाइट वेट लाप्टॉप है देखे जो पीछे राइजन 3 राइजन 5 7000 सीरीज में जो हमारे एच पी ने लाँच किया था लाप्टॉप उसी सीरीज का यह लाप्टॉप है अगर आप देखेंगे तो काफी स्लीक ऑगर आप इसके स्लीक नेस देख़ेंगे तो काफी स्लीक है लाप्टॉप यह बिल्ट क्लाइट की बात किरेंगे तो बिल्ट क्वालिटी भी काफी बैटर है एक एक हाथ से ओपन करके देखते हैं नहीं ओपन हुआ एकिफान नहीं होपाया हमने दोनों हाथ यूस करें इ दूसरा है USB Type A 5 Gbps signal link rate के साथ, laptop के right side में देखते हैं, तो light side में हमें 4 port दिखाई देते हैं, पहला port तो वही हमारा USB Type A, जो हमारा left side में भी था, एक port आपको उसके साथ दिखाई देता है, HDMI 1.4 आपके projector connect करने के लिए, LED TV connect करने के लिए, साथ में आपको दिखाई देता है, Type C 5 Gbps signal link rate के साथ, और फोर्थ जो हमारा port है, वो है 3.5 mm का combo jack headphone mic करने के लिए, तो चलिए दोस्तों configuration देखते हैं, laptop की, बात करेंगे प्रोसेसर के तो AMD Ryzen 5 7520U, 7000 सिरीज का प्रोसेसर है इसमें, AMD का, जिसकी base speed 2.8 GHz है, अगर हम cores की बात करेंगे, तो 4 cores हैं, देंकि आप ना इसमें confused मत होईएगा, क्योंकि अगर आप कहेंगे Intel i5 तो 10 generation का प्रोसेसर दे रहा है, sorry, 10 core का प्रोसेसर दे रहा है, और यहाँ पे हमें 4 core मिल रहे हैं, देंकि जो 10 core होते हैं, आपको 2 या 4 core ही मिलेंगे, बागी सब efficient core होते हैं, तो आप यहाँ पे मत confused होईगा, इसका nanometer की बात करेंगे, तो 7 nanometer का प्रोसेसर है, और L3 cache की बात करेंगे, तो वो भी 4 MB है, और logical processor इसमें आपको 8 मिलते हैं, memory की बात करेंगे, लेकिन फिर भी हम आपको laptop का back panel open करके दिखाएंगे, कि RAM अप्गेड होगी या नहीं होगी, डिस्क देखते हैं, WDX में 512 GB की SSD आपको इसमें मिलती है, जिसकी capacity 477 GB है, graphics, AMD Radeon Graphics आपको इसमें मिलते हैं, जिसकी dedicated GPU memory आपकी 512 MB है, देखें, graphics, में अगर हम यहां पर देखेंगे, तो हमेशा यहां पर प्रोसेसर में डिफरेंस आता है, जब Intel के प्रोसेसर आप देखते हैं, और AMD के प्रोसेसर में अपनी कोई भी graphic memory नहीं होती, और AMD के हर प्रोसेसर में आपको at least 512 MB की graphic memory जरूर मिलेगी, और Shared GPU अगर हम देखेंगे, तो हमने 3.6 है, टोटल आपको 4.1 GB होता है, देखे 512 MB आपको काफी मदद करती है, आपके Coral Photoshop के अंदर भी, और अगर light gaming करते हैं, तो भी आप इस graphics पे वो कर सकते हैं, तो दोस्तों, अभी जो voice आप सुन रहे थे, वो हमने इसी laptop के mic से record की थी, जो configuration पढ़ते हुए, जो हम आपको दिखा रहे थे, वो इसलिए हमने इसी laptop के mic से record करी, जिससे आपको mic की clarity भी मिल जाए, अगर हम screen की बात करते हैं, तो screen आपको 14 इंचिस की full HD, 1920 by 1080 जिसका resolution आपको मिलती है, microage है, anti-glare है, अगर हम nits की बात करेंगे, 250 nits है और 45% NTSC के साथ, आपको इसका display मिलता है, camera की बात करेंगे, HP True Vision 1080p Full HD camera आपको इसमें मिलता है, with temporal noise reduction के साथ, इसमें आपको integrated dual array digital microphone भी मिलते हैं, laptop में आपको 14 इंचिस का full size backlit keyboard मिलता है, जिसमें आपको numeric keypad नहीं मिलेगा, color की बात करेंगे, तो soft gray color आपको इसमें देखने को मिलेगा, तो चलिए दोस्तों laptop का back panel open करते हैं, और देखते हैं हमारा laptop upgrade हो सकता है, या नहीं upgrade हो सकता, तो दोस्तों laptop हमारा open हो गया है, दोस्तों मैं आपको एक बाता हूँ, जितना easy आपको वीडियो में लगता है, laptop का back panel open करना उतना easy नहीं होता है, कभी भी आप खुद try मत करिएगा laptop को open करनेगी, अगर आप laptop खुद open करेंगे, तो इसके अंदर locks होते हैं, प्लास्तिक के locks होते हैं, बहुत चोड़ चोड़े locks होते हैं, अगर वो आपसे damage हो गए, तो आपका laptop दुबारा pack नहीं होगा, और अगर आप market में आप इसका back panel लेने जाएंगे, तो वो बहुत ज़्यादा costly होता है, इसलिए जब भी laptop खुलवाएं, तो किसी technician से खुलवाईएगा, इसमें भी onboard RAM लगी भी है, जो upgrade नहीं हो सकती, यहाँ पे हमारे को SSD मिलती है, 512 GB की, अगर आप upgrade करना चाहें, तो इसी को remove ही करना पड़ेगा, उसके अलावा आपके पास और कोई options एविलेबल नहीं है, फैन के साथ में आपको दिखाई दे रहा है, वो है Wi-Fi, Wi-Fi 6E है, Bluetooth 5.3, बैटरी, यहाँ पे बाकी हमें और कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, बैटरी है, अगर आप बैटरी भी देखेंगे, तो बैटरी आपको मिलती है, इसके अंदर 3Cell की बैटरी आपको मिल जाती है, और बैटरी के आज़ पास आप देखेंगे, तो आपको दो स्पीकर्स हैं, जो आपको इसमें मिलते हैं, तो दोस्तों आज हमने अन्बॉक्स किया, HP 14S EM0026AU Laptop, Ryzen 5 7000 सेरीज में हमारा यह Laptop, जैसे कि हमने देखा 8GB RAM, 8GB RAM LPDDR5, हमने यह भी देखा कि RAM अपगेड़ नहीं हो सकती, क्योंकि LPDDR5 से हमें पहचल जाता है, अपगेड़ नहीं होगी, 512GB SSD है, और Windows 11 के साथ आपको यह Laptop मिलता है, सबसे पहले हम आपको यह भी बता दू, काफी लोग कन्फीज होती है, जैसे यह Laptop आता है, Windows 11, Single Language के साथ, और Microsoft Office 2021, Home and Student Edition आपको मिलता है, यह दोनों ही Software lifetime होता है, जब तक यह Laptop रहेगा, जब तक आपके यह दोनों Software औरिजिनल रहेंगे, देखे, अब हम बात करेंगे Laptop की, देखे 14S के अंदर, इस टाइम, मैं यह देख रहा हूँ, अगर हम below 50,000 की बात करेंगे, तो यह Market में सबसे अच्छा Laptop, मुझे दिखाई देता है, यह 14 इंचिस का accounting करते वे, आपको numeric keypad की जोत होती है, और जब भी Excel sheet पे आप कांग करते हैं, तो भी आपको numeric keypad की जोत होती है, 14 इंचिस के अंदर वो आपको नहीं मिलता है, तो यहाँ आपको problem हो सकती है, लेकिन अगर आपको फिर भी light weight laptop लेना है, तो यह उसके लिए perfect है, जी हाँ, अगर आप इसमें editing करना चाहेंगे, वीडियो editing तो खलकी फलकी video editing हो जाएगी, लेकिन running करने में आपको काफी time लगेगा और काफी दिक्कत आएगी, अगर आप gaming करना चाहें तो वो भी हो सकती है, high-end gaming बिल्कुल भी नहीं होगी, basic gaming आप इसके अंदर कर सकते हैं, coral row photoshop पे आप work कर सकते हैं, लेकिन यह भी आद अगेगा, यह 100% sRGB के साथ इसकी screen नहीं है, तो आपको यहाँ पे भी problem आएगी, color clarity में थोड़ा सा difference रहेगा, अगर आपने online classes करनी है, आपने अपनी zoom meeting करनी है, वो आप इस laptop पे बहुभी कर सकते हैं, आप अपने office का work, आपने internet surfing करनी है, school going kids हैं, उनके यह laptop perfect है, 14 inches है, weight भी इसका approximately 1.4 kg आपको मिलता है, HP ने इसके keyboard में भी difference दिया है, जैसे पहले laptop आते थे silver color के, उसमें keyboard भी silver color का ही होता था, लेकिन इस laptop के अंदर, जो HP ने differentiate किया है, वो keyboard का है, उसका color उन्होंने change कर दिया है, जिससे आपको problem ना आए, काफी old age जो people होते हैं, उनको काफी problem आती थी, उस silver color के अंदर numbers देखने में, कि हमें ABCD दिखाई नहीं देता, clearly नहीं दिखाई देता, क्योंकि उस उमर में eyesight थोड़ी सी weak हो जाती है, इसलिए HP ने इसमें थोड़ा सा keyboard change कर दिया है, अगर आप pricing की बात करेंगे, तो market में ये laptop आपको 50,000 से नीचे मिल जाएगा, जी हाँ, HP इसके साथ one year on-site warranty देता है, अगर आप upgrade कराना चाहिए, तो आप upgrade करा सकते हैं, दो साल extended warranty भी आप ले सकते हैं, उसकी भी offer, HP time to time देता रहता है, कभी 1000 रुपे में, कभी 1500 में, कभी 2000 रुपे कभी 2500 में, 2500 में भी, ये time करेगा, आप कब लेने जा रहे हैं, ये HP change करता रहता है, और हाँ, अगर आप accidental damage protection लेना चाहते हैं, तो वो भी आप ले सकते हैं, HP इसके साथ 4500 में, 3 साल का accidental damage protection देता है, यानि 3 साल तक, अगर laptop आपका damage हो जाए, टूट जाए कहीं से भी, तो without any charges, HP उस part को change करके देगा, जी हाँ, ये सबसे बड़ी facility है, जो आपको मिलती है, अगर आपके घर में kits हैं, आपको लगता है कि हमारे बच्चे, थोड़े से लापरवा हैं, तो उनके लिए आप इस laptop के साथ, या आप कोई भी laptop लेने जा रहे हो, तो accidental damage production आप जरूर लीजेगा, और मैं हर वीडियो में आप से यहीं कहता हूँ, जब भी आप warranty extend कराएं, या accidental damage production लें, तो सिरब उसी company से लीजेगा, जिस company का आप laptop ले रहे हो, चाए वो HP हो, चाए Dell हो, चाए Lenovo हो, हर company accidental damage production के time to time offer देती रहती है, कभी भी आप third party बिल्कुल भी मत लीजेगा, क्योंकि जब भी आप third party warranty extend कराएंगे, तो आपको बहुत मुश्किल होगी warranty claim करने में, एक तो बहुत समय मिलता है, देखिए अगर आप HP की warranty ले रहे हैं, आप HP के पास जा रहे हैं, कोई पार्ट रिप्लेस कराएंगे, तो HP के पास हमेशा पार्ट एवलेबल होते हैं, एक या दो दिन में आपका पार्ट रिप्लेस कर देंगे, बहुत ही रेर होगा तो 5-6 दिन में भी रिप्लेस कर देते हैं, लेकिन 3rd party के पास parts नहीं होते हैं, वो कभी भार से कभी arrange करते हैं, बहुत टाइम लगा और पार्ट पेमेंट भी आपसे लेते हैं, तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा laptop master channel सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगया ने वाली वीडियो उसके notification आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए, अगर आपने laptop लेना भी है, तो दिल्ली के अंदर करोल बाग में, Omen Playground, HP World, यहां से आप laptop जरूर देखाए, यहां पे जितने भी HP की offers होती हैं, उस सब available होती है, हमें भी यह laptop वहीं से available कराया है, HP ने, तो दोस्तों, वीडियो के अंद तक बने रहने का हमारे साथ बहुत बहुत धन्यवाद, मिलेंगे अगली वीडियो में नए laptop के साथ, जाहिंद,